Hey guys, welcome to MotorCar Khabar. धीरे धीरे सभी कार मैन्युफैक्चरर इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तरफ रुख करते जा रहे हैं। इसी वजह से आए दिन नई नई इलेक्ट्रिक गाड़ियों के बारे में जानने को मिल रहा है। इसी कड़ी में new Renault Kwid E Tech, जो कि क्विड का इलेक्ट्रिक वर्जन है, को हालिया टेस्टिंग के दौरान रोड पर देखा गया है। हालांकि Kwid E-Tech को चाइना में City K-ZE के नाम से पहले से ही बेचा जाता है। Kwid E Tech Renault Kwid facelift पर आधारित है, जहां E-Tech की फ्रंट ग्रिल पूरी तरह से बंद है, जैसे कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों की ग्रिल होती है। जिस गाड़ी को टेस्टिंग के दौरान देखा गया है वह पूरी तरह से चाइना में मिलने वाली K-ZE की तरह दिखती है। हालांकि टेस्टिंग व्हीकल की टेक्निकल डिटेल्स तो मालूम नहीं हुई, पर सूत्रों की माने तो रेनो E-Tech में ज्यादा दमदार इलेक्ट्रिक मोटर देने वाली है अगर कंपेयर करें यूरोपियन डासिया स्प्रिंग से तो, जो कि एक क्विड बेस्ड ईवी है। यूरोप में मिलने वाली इलेक्ट्रिक हैचबैक में मिलने वाली इलेक्ट्रिक मोटर प्रोड्यूस करती है 44 एचपी की पावर और 125 एनएम का टॉर्क। इसमें मिलता है 26.8 किलोवाट का बैटरी पैक, जो सिटी में 295 किलोमीटर की क्लेम्ड Range देती है सिंगल चार्ज में। हालांकि City K-ZE जो चाइना में बेची जाती है में भी सेम बैटरी पैक और पावर फिगर्स मिलते हैं, पर इसमें क्लेम्ड Range घटकर हो जाती है 271 किलोमीटर सिंगल चार्ज में। कंपनी के अकॉर्डिंग बैटरी का छोटा साइज बैटरी को जल्दी चार्ज करने में हेल्प करता है, जहां 50 मिनट में फास्ट चार्जर के माध्यम से 80% बैटरी चार्ज हो जाती है और नॉर्मल चार्जर से 4 घंटों में 100% चार्ज किया जा सकता है। इस नई Renault Kwid E-Tech को साउथ अमेरिका में ऑफिशियल लॉन्च से पहले ब्राजील की सड़कों पर टेस्टिंग के दौरान देखा गया है, जहां रेनो इंडिया ने 2020 में अनाउंस किया था कि K-ZE electric हैचबैक को 2022 तक भारतीय मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा, पर कंपनी की तरफ से भारतीय मार्केट में इसके लॉन्च के कोई संकेत नहीं है, जहां कंपनी इंडिया में प्रीमियम मैगेन E-Tech की लॉन्च पर फोकस कर रही है। पर मेरे हिसाब से जैसे कंपनी E-Tech को साउथ अमेरिका में लॉन्च करने के लिए तैयार है, तो उसके बाद कंपनी का अगला टारगेट इस इलेक्ट्रिक हैचबैक को लेकर इंडियन मार्केट ही होगी, जहां अभी तक कोई भी इलेक्ट्रिक कार 10 लाख रुपए से नीचे नहीं है। Kwid City K-ZE की कीमत चाइना में है 8 से 10 लाख रुपए। अगर Renault Kwid E-Tech को इंडिया में भी इसी प्राइस पर लॉन्च कर दे तो ये गाड़ी इंडिया में ईवी सेगमेंट में भूचाल ले आए। हालांकि यूरोपियन मार्केट में मिलने वाली क्विड बेस्ड डासिया स्प्रिंग की कीमत 15 लाख रुपए है। जहां तक बात है रेनो क्विड की भारतीय मार्केट में प्रेजेंस की, तो क्विड को कंपनी से ही भारतीय मार्केट में बेच रही है और ये हैचबैक कंपनी के लिए एक कामयाब गाड़ी साबित हुई है। कंपनी ने 2019 में क्विड फेसलिफ्ट को भारतीय मार्केट में उतारा था, जहां ये दो पेट्रोल इंजन के साथ आती है, जिसमें एक है 54 HP 0.8 लीटर और दूसरा है 68 HP 1 लीटर इंजन। आज के समय ये 5 स्पीड AMT और 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स में उपलब्ध है। भारत में रेनो क्विड कॉम्पीट करती है entry level hatchback Maruti Alto और डैटसन रेडी गो से। रही बात Renault Kwid E-Tech electric की भारत में लॉन्च की, तो ये गाड़ी इस साल के अंत में या फिर अगले साल यानी कि 2023 में लॉन्च हो सकती है। तो गाइज ये थी इंफॉर्मेशन Kwid Electric के बारे में, जो हाल फिलहाल साउथ अमेरिकन मार्केट में लॉन्च के लिए तैयार है। अब देखना होगा कि ये भारतीय मार्केट में कब दस्तक देती है और ग्राहकों के लिए क्या कुछ लेकर आती है। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ऑल पे क्लिक करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो जय हिंद दोस्तों, हैव ए गुड डे।